कि नमस्कार साथियों वंदे मात्रम आप सभी को कृष्ण जन्मास्ट में की हार्दिक सुब कामना है मेरा केश चोहान एंविरा एजुकेशन ऑनलाइन प्लेटफॉर्म की तरफ से आप सब का हार्दिक स्वागत करता हूं मैं आज आपके लिए लिए एक अगली सिरीज इससे पहले हमने मात्रक तथा राशियों के दो पार्ट पढ़ लिए थे उनमें हमने जाना सामानी मात्रक को कैसे विद्पन किया जाता है और चोटी राशी से बड़ी राशी यानि छोटे मात्रक से बड़े मात्रक में परिवर्तन करना और आज क्लास में पढ़ेंगे ताप से स ताप के मात्रक ताप के मुख्यता मात्रक आपको पूछ ले तो चार फरकार के होते हैं कितने फरकार के होते हैं चार फरकार के मात्रक होते हैं तापके सबसे पहला केल्विन केल्विन जिसको आप सो करोगे के से पहला है केल्विन पहला केल्विन दूसरा सेल्सियस जिसको आप सी से और रियूमर जिसको आप सो करोगे आर से और चोता है फरे नाहाईट फरेनाइट जिसको आप सो करोगे एप से तो ताप के चार मात्रक है पहला केलवीन शेल्सियस रियूमर और फरेनाइट यह चार मात्रक आपको याद रखने हैं इन चारों में से चारों कभी साथ नहीं आते हैं ताप का मात्रक है इन चारों में से आपको एक मिल जाएगा और तीन option देखे चौता अलग देखे भी पूछा जा सकता है निम्न में से ताप का मात्रक नहीं है तो एक संबंद है जो संबंद याद रखना important है संबंद वो संबंद है केल्विन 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 Celsius तथा इन तीनों में एक संबंद है अगर वो संबंद आप याद रख लेते हो तो आपको अगर कोई भी राशी दी जाए जैसे फरेंद में देदी डिग्री Celsius में चैंज करनी है तो आप आसानी से कर पाओगे यानि वो संबंद है पांच बट्टा नो एप माइनस 32 एप माइनस 32 बराबर याद रखना है शी एक तो यह याद रखना फरेंद और डिग्री में और आगे इसके याद रख सकते हो तो के माइनस 203 उतर यह तीनो में एक रिलेस्टन है अगर आपको यह रिलेस्टन आगिया समझ में तो आप फरेंद को डिग्री में डिग्री को केल्विन में बदल सकते हो यानि आपको कोई भी क्यूशन बूचा जाए कि फरेंद में इत्ता है तो डिग्री में तो आप इ जीए के यह भी एक संब्मनद सही है और यह बराबर होगा इस केल्विन वाले के पांच बट्टा 9 अधर माइनस 32 यह किसके बराबर होगा लोगा के माइनस 200 243 यहां को एग्जाम में पूचहे विरेज़ी और केलुट्य में कौं से संब्ध है तो फरेनाइट और केलुट्र डिग्री केल्षयस में पूचे तो यह वाला और पूच यहाँ से क्यब्षा गया है कि वहां कौन सा ताफ है डिंगरी सेल्षिस तथा फरें Nту होते हैं हम तक के रूम में याद करके जाते हैं माइनल 14 लेकिन यह गौन सा ताफ है यह कम से पति धार सेवाब हम एकोल होते हैं यानि क्यूशन पूचा गया है कि जैसे क्यूशन है आप सब फैक्ट में याद करते हो वहाँ कौन सा ताप है वहाँ कौन सा ताप जिस पर जिस पर फरेनाइट वह डिग्री सेल्शियस बराबर हो बराबर हो तो अब देखो फरेनाइट वह डिग्री सेल्शिष में समय्सा समंद कारी कर रहा है यानि पांच भण्टा नौत एफ माईन्स आप कौन सा है एक्स तो फरेणाइट एक्स माना तो डिग्री भी क्या होगा एक्स यानि इस फॉर्मुले में माण मान रख रहा हूं 5 बटे 9 एफ की वेली रख रहा हूं एक्स माइनस 32 बड़ाबर कब होगा जब उसकी वेल्यू भी मैंने क्या रखी एक्स अब आप गणीत के स्टूडेंट हो चाहिए आसानी से इनको सरल कर सकते हो कुछ नहीं गुणा करना इधर ध्यान देना जैसे पांच एक्स माइनस 32 को पांच से गुणा 10 और एक हसल 15 और एक 16 160 बराबर ये 9 गुणा नो भाग में थे इधर क्या आ जाएंगे गुणे में यानि 9 एक्स अब हमारे पास माइनस का 160 पड़ा है 9 एक्स और ये प्लस का इधर आएगा तो माइनस का 5 एक्स 9 में से 5 गए तो कित्ते हो जाएंगे 4 एक्स बराबर माइनस 160 अब ध्यान देना एक्स की वेल्यू हमें निकाननी है तो एक्स बराबर 160 माइनस का बट़ा 4 चार चोके 16 0 का 0 तो ये फैक्ट के रूप में पूचा जाता है कि वहां कौन सा ताप है जहां पर फरेनाइट और डिग्री सेल्सिस का मान इक्वल होता है तो हमने सरुआत में उस ताप को क्या मान एक्स क्या माना एक्स यानि एक्स बराबर किता आया 40 अगर मैं माइनस का 40 यहां पर रखूं तो यह और यह रासी क्या आएगी बराबर आएगी क्या आएगी बराबर तो इस प्रकार ऐसा ताप माइनस 40 डिग्री है जा फरेनाइट और डिग्री सेल्सिस क्या होता है अब् western कऊचिए सब्सक्राइब कहने यहां चैख कियए फेर् नाइट में कौन सा समन्द है तो यह वाला समन्द लेना है तो फरेनाईट और कैल्वीन में पहला सरल कर रहा हूँ ऊफरेनाईट और düşण नहीं किसम ने क्या सम्मण यह पांच बटेणरा ऑफ-B Mindus जो सोड तो अब कि ब्राबर के माइनश तो x रखो 5 बट्टा 9 x माइनस 32 बराबर k की जगा रखो x माइनस 203 शरल करना है 5x माइनस गुणा करो 160 और यह 9 गुणा हो जाएगा इस पूरी संक्या से x माइनस 203 शरल करना है 5x का 5x माइनस 160 का 160 9x का 9x कि पाच कि चार और दो यानि 2457 नो ती 272 63 65 ठीक है तो यहां पर पाच एकस इदर आ जाएगा तो नो एकस माइनस पाच एकस बराबर यह पड़ा है माइनस का 200 कि सॉरी यह इदर आएगा यह उदर जाएगा तो दो सो दो जार चार सो सत्तावन माइनस एकसो साथ नो एकस में से पाच एकस गए तो बचा चार एकस 2457 में से 160 जाएंगे तो कित्ता बचेगा 24 में से 160 लगबग निकाल लो आप साथ नो दो और दो अब आप इसको आसानी से सरल कर सकते हो एकस बराबर बाइस संतानू बट्टा चार यानि इसको सरल करोगे जो टेंपरेचर आएगा वहाँ सब्सक्राइब्यों आप डिगरी या फडिक। अप 사थ तो डिगरी में अंतर क्या होगा एनले को यह अगा encant दिग्री यानि दूसरे क्यूशन का सरली करण पांच बट्टा नो यहां पर मैं ले लेता हूं एफ को और इसको अंदर गुणा कर लेता हूं इसको यही छोड़ता हूं ध्यान देना ऐसे जैसे पांच बट्टे एक सम्मंद आपने पड़ा होगा 5F बराबर 9C तो यहां से f बट्टा C की वेल्यू निकालनी है f बट्टा C तो 9 बट्टा ये आजाएगा 5 यानि f की वेल्यू 9 है और C की वेल्यू क्या हैँ पांच यानि 5 f बराबर 9 c और यहां से ये f बट्टा 9 और ये हो जाएगी c बट् यह याद रखना है एक और सम्मंद फेरेनाइट ओर डिगी में स्वरी फेरेनाइट और डिगरी सेल्सिस में अब पूछा जारा आपको फेरेनाइट की वल्यू देरा 45 डिग्री फरेनाइट तो एफ की जगह रख दो 45 कि नो का नो सी का सी और पाच का पाच नो पंजे 45 और सी बराबर हो जाएगा पाच इंटू पाच पाचम 25 तो वह ताप किता होगा 25 डिग्री दो वस्तों के तापो का अंतर अगर फरेनाइट में तो डिग्री सेल्सिस में कितना होगा 25 होगा अब हम कुछ ऐसे उदारण पढ़ेंगे जो आपको डिग्री में दे रहेखा है उसको केलवीन में और केलवीन में दे रहेकर उसको फेरेनाइट में कैसे चैन्ज करते हैं अगला कि सन एक सम्बन्द ये भी आपको याद रखना ह यह आपको याद रखना है और इस की सोंग इसन दूट एक किस बिंदू पर फारेनाइट टाप, सरेंटिक्रेट टाप का दो गुना होता है, यह थोड़ा आप ध्यान देना, ताप की सभी इक अपर डिगरी सेल्सियस लगता है, लेकिन Calevine के उपर नहीं लगता यह कुछ पूछा गया किसे बिंदू पर फारेनैट तता चैन्टिक्रेट ताप का दो गुना होता है वह कौनसा ताप है जहाप फारेनैट है जो गिरी सेंटिक्रेट का ताप का दो गुना प्राप्त होगा तो इसे संबंद को लेते वह मैं C है तो वो कितना है 2C ये वाला सम्मधिस में अपलाई करना एक्वेशन फास्ट में तो C है अपने इस्तान पर पड़ा C और ये दोगुन है मतलब 2C और बट्टा 5 का 5 माइनस 32 बट्टा 9 आसान सी केलकुलेस्टन है 9C बराबर 10C माइनस 160 पांच इंटू 32 एक सो साथ और ये 10C उदर जाएगा तो माइनस का 10C साथ कि माइनस नो स्सूरी प्लस नौ सी बराबर माइनस का 160 माइनस दसी में से 9C चले गए तो माइनस का सी और माइनस का एक सो साथ इस माइनस से माइनस कर जाएगा तो वहां ताप होगा 160 डिग्री option में चेक कीजिएगा 160 डिग्री है जो Fahrenheit ताप Celsius यानि centigrade ताप का दो गुना होता है कितने पर 160 डिग्री ताप पर यानि इस क्यूसन के अनुसार वह ताप ही 160 होगा जहां पर Fahrenheit ताप है तो centigrade ताप का कितना होगा दो गुना होगा कितना होगा दो गुना अगले क्यूसन की बात कर रहा हूँ अच्चा क्यूसन है एक स्वस्त मनुश्य के लिए सरीर का तापमान होता है आपको डिग्री में भी याद करना केलिविन में भी याद करना और Celsius में भी याद करना तीनों में तो डिग्री Celsius में आपको पूछा गया option में चारो डिग्री सेल्सिस में है तो लगबग option में यह आता धियान देना कभी तो आता 36 कि यह 36.9 देरका और 36 भी देरका अगर 36.9 नहीं होता तो आप करते 36 लेकिन यहां पर 36.9 देरका है तो आपको क्या करना है 36.9 सेलसियस अगर इके 35 यह देता और यह 37 देता तो degree Celsius में given है क्या आप Kelvin में निकाल सकते हो यह रहा संबंद एक संबंद था याद है degree Celsius को Kelvin में बदलना degree Celsius को Kelvin में बदलना के बराबर degree Celsius plus 200 तर करना कितना करना Kelvin में कोई भी रासी है सौरी Kelvin मान से हाँ degree Celsius के अंदर अगर 200 तर जोड दिया जाए तो वह रासी convert हो जाती है Kelvin में किसमें अगर यहां पर हमें पूछा गया है Kelvin में और हमारे पास degree Celsius में कितना पड़ा है 36 मैं 36 को 37 ले लूं यह 36 रहना तो 36 और इसमें 200 तर रहेड करने कि छे और तीन नो साथ और तीन दस एक 309 यानि लगबग अगर यहां तोफें से और यह तो और हम होता है consistency और है declined 60 में कितना होता है 310 कितना होता है 310 कितना होता है 310 यानि केल्विन में 310 है degree में इतना है तो आप ऍर निकाल सकते हैं यह निकाल सकतें यह रख रख दो सौरी डिग्री वाली वेल्यू यहां पर रख दो किसमें आ जाएगा फरेनाइट में आ जाएगा अब हम ताफ से कोचर तो हमदें के कुछ फेक्ट पहला दी रहरा है अपके का फेरैंट में ताफ इतना होता है तो आपको मानुस्षरीर का मैने बताया था 380 prem इसके बीचे कभी भी डिग्री नहीं आता यह थोड़ा याद रखना डिग्री कभी नहीं आता कि कभी नहीं आता यह थोड़ा याद रखना कि डिग्री इसमें कभी भी नहीं आता है और फेरेनाइट हो गया केल्विन हो गया डिग्री में पूछे तो अभी हमने पड़ा था 36.9 degree Celsius या option में आपको मिले 37 degree Celsius तो स्वस्त वेक्टी का ताप आपको Fahrenheit में याद रखना डिग्री में याद रखना और Kelvin में याद रखना Fahrenheit में 98.4 Fahrenheit डिग्री केलविन 310 और डिग्री में 36.9 डिग्री या 36 डिग्री Celsius आगे बढ़ते हैं बर्फ का गल्लांक होता है यह थोड़ा इंपोटेंट है फैक्ट की रूप में पूछा गया बर्फ का गल्लांक 0 डिग्री Celsius पर किते डिग्री सेल्सेस किस टाप पर Celsius वा फ़रेनईट का टाप समान होता है यह वेर इंपोटेंट क्युशन है काफी बार फूचा गया है कि ऐसा कौन सा टाप है जहां पर Celsius डिग्री सेल्सेस और डिग्री फ़ेरेनईट इनका टाप का मान समान उता है तो माइनस 40 डिग्री celsius यह थोड़ा important question है कि minus 40 degree ऐसा ताप मान है चहाँ पर degree celsius और Fahrenheit important लगा लेना कभी गुंचालिस पॉइंट नो भी पूछ ले तो भी गुंचालिस पॉइंट नो भी पाड़ों पर पानी किस ताप पर उबलने लगता है यह भी अच्छा क्यूसन है कि पाड़ों पर है जो पानी कितने डिग्री टेंपरेचर पर उबलना स्टार्ट हो जाता है तो आपका आंसर होना चाहिए सो डिग्री celsius से भी कम क्योंकि पाड़ों पर वायुदाब क्या होने के कारण अधिक होने के कारण इसलिए पाड़ों पर चड़ते समय आयतन गेर लेती है यह परीबासा है परम सुन्यताब की यानि 200-2003 वहा ताब है जहाँ पर सभी गयसे अपना आयतन क्या कर लेती है सुन्य की और यानि दिघ्री सेलसिय서 वह तॅ क्या कहलाता है परम सुन्य थाप या ब्रहमान्द का न्यूंतम मात को मातने डीगरी यहाँ त९ह च्ञहँ कि अच्छा क्यूसर स्लिद्ध करने के लिए फाहि ने की यूट को कौन सी राशी से मापा जाता है ताप को किस से मापा जाता है दाप को किस से मापा जाता है हवा गति को किस से मापा जाता है तो हम आगे यही अध्यान करेंगे अगली नई क्लास में उपकरण किस ताप अबर पानी का गनत्व उच्टम होगा ऐसा कौन सा ताप है जापानी का गनत्व उच्तम होगा और गत्व और आईतन में रिलसन याद रखना डी बर अब टन बट्टा वी जब गनत्व अधिक्तम होगा तो आईतन क्या होगा सूरे की सता आताप मान कितना होता है आपका अंसर होना चाहिए छे ग्री दिग्री सेल्सियस किता होता है 6000 डिग्री सेल्सियस और यह क्यूसन रीट में पूछा गया है एक किलो सोरी एक कैलोरी उसमा कितने जूल के इक्वल होती है तो होती है चार पॉइंट दो जूल चार पॉइंट दो चूल एक बार फिर बता देता हूं एक एक कैलोरी उसमा चार पॉइंट दो जूल के एकोल होती है और यह अच्छा क्यूशन है वस्तु किस ताप पर गरम करने पर सपेद दिखाई देने लगती है सोडा सो डिग्री सेल्सियस एक बार फिर स्वस्त वेक्ति का मनुश्य का ताप अंटानू.4 फैरेनाइट में केल्विन में 310 याद कर लेना और डिग्री में पूछे तो 37.9 बरफ का गलनांग जीरो डिग्री सेल्सियस और केल्विन पूछे तो 203 यह क्या कर देना एड़ कर सेल्सियस तता फरेनाइट इकोल होते हैं वह है माइनस 40 डिग्री सेल्सियस और ब्रह्मांड का वहां निवन्तम ताप तो माइनस 283 जिसे क्या का जाता है साती हो परमशुन्य ताप पाड़ों पर पानी उबलने लगता है 100 डिग्री से भी कम ताप मान पर क्यूं वायुद ये ताप माइनस 233 डिग्री सेल्सियस उच ताप को मापने के लिए उप्योगी ली ली जाने वाली रासी पाइरो मिटर किस ताप मान पर पानी का गनत्व यह रेन दो और सूरिय की घती का ताप मान लगबग 6000 डिग्री सेल्सियस और यह रीट में पूछा गया कि उसन एक केलोरी उसमा 4.2 जूल के बराबर होती है और वहाँ ताप जहां पर वस्तु सपे दिकाई देने लगती है गरम करने पर 1600 डिग्री सेल्सियस तो आज के क्लास में हमने ताप से सम्मंदित उनके मात्रक और उनसे बनने वाले क्यूशन का क्या क्या है अध्यन क्या है आगे आ सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी सेर कीजिए और वीडियो के नीचे देर के लिंक से आप हमें फेस्बुक और इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं मैं आप से विदा लेता हूं धन्यवाद